नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं colour Doppler ultrasound के बारे में। आज के हमारे जो हेल्थ केयर सेक्टर में मेडिकल टेक्नोलॉजीज़ में इतनी ज़्यादा एडवांसमेंट आ गई है कि कई सारे ऐसे टेक्निक्स हैं जिनसे बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के, बिना किसी दर्द या तकलीफ़ के जो रिज़ल्ट होता है काफ़ी जल्दी, काफ़ी फास्ट मिल जाता है और काफ़ी सही मिलता है। तो ये जो टेक्निक है Colour Doppler ultrasound, ये उन्हीं में से एक है। ये एक तरीके का नॉन इन्वेजिव टेक्निक है जिसमें कि जो साउंड वेव्स होती हैं, हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव्स होती हैं, उनका इस्तेमाल किया जाता है आ, हमारे शरीर के जो ब्लड वेसल्स हैं, मतलब जो ब्लड फ्लो है उसके बारे में जानने के लिए। तो आज के अपने इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि Colour Doppler ultrasound जो होता है वो क्या होता है, उसका यूज़ किन कंडीशंस में करवाया जाता है, उसके रिजल्ट को कैसे समझा जाता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं आप तक ऐसे ही अलग अलग जो मेडिकल टेस्ट है, टेक्नोलॉजीज़ हैं या इन्वेस्टिगेशंस हैं या फिर कोई बीमारियां हैं, उनसे जुड़ी जो सही जानकारियाँ हैं लेकर आती रहूँ। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो Colour Doppler ultrasound है इसका इस्तेमाल किया जाता है ब्लड वेसल्स को विजुअलाइज करने के लिए, मतलब जो हमारे शरीर के ब्लड का फ्लो है उसको समझने के लिए इस टेस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। इस टेस्ट का इस्तेमाल कई सारी कंडीशंस में किया जाता है, जैसे कि pregnancy में किया जाता है। उसके अलावा जो कॉमन कंडीशंस होते हैं जैसे कि जो डीप वेन थ्रोम्बोसिस है, इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं, कुछ एक जो ट्रांसप्लांट कंडीशंस हैं लाइक किडनी ट्रांसप्लांट है, उसके बाद भी किया जाता है। तो अब थोड़ा सा हम डिटेल में समझेंगे कि किन किन कंडीशंस में इस टेस्ट को करवाया जाता है या फिर हमारे डॉक्टर कब ये टेस्ट करवाने के लिए हमें एडवाइस करते हैं। मान लीजिए अगर किसी पेशेंट को पैर में बहुत ज़्यादा दर्द है, वहाँ पे स्वेलिंग है और जो डॉक्टर है क्लॉडिकेशन के बारे में सस्पेक्ट करते हैं, या फिर डॉक्टर को लगता है कि जो हाथ और पैर के जो मसल्स हैं उसमें ब्लड सप्लाई में कुछ प्रॉब्लम आई है, अगर सस्पेक्ट करते हैं कि पेशेंट को डीवीटी यानी डीप वेन थ्रोम्बोसिस होने के चांसेस हैं, इन सारी कंडीशंस में जो Colour Doppler ultrasound है वो करवाया जाता है। एक्चुअली जो डीवीटी है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस है, ये इसके लिए एक जो मेन टेस्ट होता है वैसा है, मतलब it is one of the main test for D V T. उसके अलावा जो वेरिकोस when है उसमें भी करवाया जाता है। साथ ही जब जो स्पेशल कंडीशन है pregnancy, pregnancy के दौरान इस टेस्ट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, pregnancy में भी करवाया जाता है। pregnancy में जो प्लेसेंटल ब्लड फ्लो है उसको समझने के लिए, बच्चे की ब्रेन को कितना खून जा रहा है, ठीक जा रहा है या नहीं जा रहा, वो जानने के लिए, जो ओवरऑल बच्चे की ग्रोथ है और बाकी सारी जो कंडीशंस हैं ब्लड फ्लो से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें जानने के लिए टेस्ट करवाया जाता है। और ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है pregnancy के दौरान बच्चे की सेहत जानने के लिए कराया जाता है जो। उसके अलावा किडनी ट्रांसप्लांट में भी पोस्ट किडनी ट्रांसप्लांट ये टेस्ट करवाया जाता है, ये देखने के लिए कि जो ट्रांसप्लांट है वो सही से हुआ है या नहीं हुआ है, कहीं पे वो रिजेक्ट तो नहीं कर दिया है बॉडी ने। अगर वहाँ पे ब्लड क्लॉट दिखता है या फिर अगर डिक्रीज ब्लड सप्लाई दिखती है या फिर क्लॉट दिखता है तो समझा जाता है कि जो ट्रांसप्लांट है वो सही नहीं हुआ है। तो अब समझते हैं इस टेस्ट के लिए कितने समय की ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो टेस्ट होता है थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, आप आधा घंटे से एक घंटे का समय लेकर ही इसके लिए जाना चाहिए। उसके अलावा इसमें क्या क्या प्रिपरेशंस की ज़रूरत होती है, तो जो स्पेशल एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि निकोटिन का इस्तेमाल किसी भी फॉर्म में कम से कम आधे घंटे से लेकर दो घंटे के पहले तक नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो वैसे कॉन्स्ट्रिक्शन करता है जिसकी वजह से फॉल्स रिजल्ट आ सकता है। जैसा कि मैंने बताया एक तरीके का इसमें जो इमेजेस होती हैं वो कलर्ड आती हैं, तो जो आ, हम इसमें ब्लड फ्लो देखते हैं तो जो आर्टरीज़ होती हैं वो रेड कलर में आती हैं, जो वेन्स होती हैं वो ब्लू कलर में आती हैं। एंड अकॉर्डिंगली जो डॉक्टर होते हैं वो आपके टेस्ट की रिपोर्ट को पढ़ते हैं और समझते हैं कि किसी भी जहाँ भी आ, जिस भी रिक्वायर्ड जगह का जो इमेज लिया गया है वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन कैसा है, वहाँ का ब्लड फ्लो कैसा है, वहाँ पे कहीं पे क्लॉट बना है या नहीं बना है। तो ये सारी जानकारियाँ जो होता है इस टेस्ट को करवाने के बाद डॉक्टर को समझ आती है और अकॉर्डिंगली आपको फिर ट्रीटमेंट एडवाइस किया जाता है। तो ये टेस्ट परफॉर्म कैसे किया जाता है अब इसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आ, तो जो नॉर्मल अल्ट्रासाउंड होता है ये बिल्कुल उसी के जैसे होता है कि जो पेशेंट होता है उसको एक टेबल पे लिटा दिया जाता है, उसके बाद जो भी रिक्वायर्ड जगह है, फिर जहाँ पे भी जो रिक्वायर्ड जगह है जहाँ की हमें इमेजेस लेनी है वहाँ पे एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है उसको अप्लाई किया जाता है जो थोड़ा सा ठंडा सेंसेशन दे सकता है। उसके बाद एक प्रोब जैसा एक प्रोब होता है, एक ट्रांसड्यूसर होता है जिसको जिस जगह पे वो जेली लाइक सब्सटेंस लगा है, जिस जगह का अल्ट्रासाउंड करना है वहाँ पे उसको स्किन के ऊपर मूव किया जाता है और वो अटैच्ड होता है स्क्रीन से। तो जो जब हम प्रोब को मूव करते हैं तो वहाँ के जो इमेजेस हैं वो स्क्रीन पे फॉर्म होने लगती हैं। डॉक्टर उसको फिर रेफ़र करते हैं, उसको देखते हैं और उसके हिसाब से जो आपकी कंडीशन है उसको समझने की कोशिश की जाती है। तो ये एक नॉन इन्वेजिव टेक्निक है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था। तो इसमें किसी भी तरीके की किसी दर्द का एहसास नहीं होता है, जेली की वजह से थोड़ा सा ठंडा लग सकता है जो कि एक नॉर्मल फिनोमिना है। तो अब समझते हैं इसके रिजल्ट को कैसे इंटरप्रेट किया जाता है। तो इस इसका जो इमेज होता है उसको देख के समझा जाता है कि जो भी रिक्वायर्ड जगह हमने जिसका टेस्ट किया है वहाँ का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो कैसा है, जो वहाँ की ब्लड वेसल्स हैं वो कैसी हैं, किसी ब्लड वेसल में कोई क्लॉट है या इस तरह की कोई प्रॉब्लम है वो भी समझ आ पाता है। जो डी वी टी है उसके लिए एक कंफर्म रिजल्ट देता है कि डी वी टी है या नहीं है।
साथ ही साथ अगर पेशेंट जो अगर है वो अगर मान लीजिए कोई उसको प्रीवियस कोई स्ट्रोक हुआ था तो जो ब्रेन का ब्लड सप्लाई है, जो उसकी अभी ब्लड सर्कुलेशन है, कंडीशन है, उसको भी जाना जाता है, उसको भी समझा जा सकता है। उसके अलावा जब pregnancy में करते हैं तो जो बेबी है उसकी जो ओवरऑल हेल्थ है उसको समझा जाता है, ब्रेन की ब्लड सप्लाई देखी जाती है, उसकी हार्ट की ब्लड सप्लाई, उसको जो मदर से ब्लड जा रहा है, प्लेसेंटल जो फ्लो है वो कैसा है, जो यूट्रस है उसका ब्लड फ्लो कैसा है, ये सारी जो डिटेल्स होती हैं वो भी इस टेस्ट के द्वारा समझ आती हैं। साथ ही साथ अगर प्लेसेंटल कोई क्लॉट दिखता है तो उसको टाइमली अगर ट्रीट कर दिया जाता है तो मिसकैरेज के चांसेस को भी कम कर दिया जाता है। उसके अलावा अगर पोस्ट किडनी ट्रांसप्लांट कंडीशन में ये टेस्ट करवाते हैं और वहाँ पे अगर डिक्रीज्ड ब्लड फ्लो दिखता है या इस तरह की कोई कंडीशन दिखती है तो ये समझा जाता है कि जो ट्रांसप्लांट है वो सही नहीं हुआ है या फिर उसको वो फेल हो गया। लेकिन वहीं पे अगर ब्लड फ्लो सही दिखता है, कोई क्लॉट नहीं होता है, that means कि जो ट्रांसप्लांट है वो सही है। तो इस तरह से हमने जाना कि जो colour Doppler ultrasound है वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना ज़्यादा यूज़फुल है और उसमें किसी भी तरीके की कोई भी तकलीफ़, दर्द या साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। तो आज के अपनी इस वीडियो में मैंने आपके साथ जो बेसिक जानकारियाँ हैं इस टेस्ट से लेकर वो शेयर की। उम्मीद करती हूँ आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है इस टेस्ट इस टेस्ट के प्रति वो काफ़ी बड़ी होगी। और उसके अलावा भी अगर आप कोई क्वेश्चन रखते हैं, कुछ और भी पूछना चाहते हैं या किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।